तो भाई और बेहने इस सभा में उपस्तित हैं मैं उन सब का प्रभू ईशू के नाम में एक बार और स्वागत करता हूँ मीटिंग के प्रार्णम में आकर एक भाई ने मुझे बताया था कि उनकी तबियत ठीक नहीं है इस सभा क्यांत में दुबारा मुझे से मिलने के लिए आएं मैं आपके लिए प्रार्णम करूंगा जिससे कि प्रभू आपको तुरंथी ना केवल चंगाई दे बलकि स्वास्त भी प्रदान करें जिससे कि आप अपना नोकरी धंदा, नोकरी पेशा, स्वास्त शरीर और यदि और कोई भी आज बीमार है या मानसिक रूप से, किसी भी तरह का खलेश सह रहा है या परेशानी से होकर गुजर रहा है, तो इस सभा के अंत में आगे जो प्रार्णम कर लेंगे, उसके बाद आकर व्यक्तिगत रूप से मिलिए, मैं और मेरे साथ जो भाई हैं, हम ल करफू के बच्चों की जिम्मेदारी है कि एक दूसरे के लिए प्रार्णा करें, और नकेवल जिम्मेदारी है, यह हमारे जीवन का एक धन्याऊसर है, कि हम आपस में एक दूसरे के दुख दर्द को प्रार्णा के दिवारा शेर कर सके या बांट सके. आज यदि इस सभा में कोई व्यक्ति पहली बार आया है तो मैं उस व्यक्ति का भी स्वागत करता हूँ प्रभु ने अपनी असीमित कृपा में हमको एक और मौका दिया है कि हम इस तरह से इखटे हो सकें ये बड़ी धन्य बात है केरल में साल के सिर्फ 200 दिन सूखे रहते हैं बाकी 165 दिन पानी बरसता है और इस कारण बरसात के सीजन में शाम की सभाव में समय पर पहुँच पाने एक कठिन कारी है लेकिन घर बैटकर सुस्ताने के बदले इतने सारे लोग समय पर यहां आए मैं उन सब का इस बात के लिए मैं उनकी प्रशंसा करता हूँ कि आत्मिक बातों के लिए आप इतना महत्तों देते हैं प्रभु के वच्छन से हम लोग बहुत ही क्रम बद्ध तरीके से इस संसार की सृष्टी से लेकर आगे की घटनाओं का अध्यान कर रहे थे और इन घटनाओं में मेरे और आप के लिए जो जानना जरूरी है वो सारी बातें प्रभु के पुवित्र वच्छन बाइबल में लिख कर प्रभु ने हम सब को दे दिया है ना केवल लिख कर दे दिया है बल्कि प्रभु ने अपने बच्छों को जो जिम्मेदारी दी थी कि जाओ और संसार में हर व्यक्ति को ये संदेश सुनाओ या हर व्यक्ति तक ये संदेश पहुँचाओ तो हजारों लोगों ने कईयों ने तो अपना पूरा जीवन समर्पित करके इस महान ग्रंत का परिमेश्वर के वचन का अध्य का अनवाद सारी दुनिया की सब महतुपूर्ण भाषाओं में किया है आज मैं आपसे बात कर रहा हूं उस समय इस प्रदेश की भाषा मले आलम है मले आलम में कई लोग बाइबल लेकर चर्चाते हैं मैं सामने हिंदी बाइबल खोले हुए हूँ उडिया भाषा में बांगला भाषा में उसके अलावा अंग्रेजी में इस तरह से ओ गजब हो गया आसाम की भाषा में और प्रभु ने मदद की तो आने वाले दिनों में अपने हिंदुस्तान की हर भाषा की बाइबल हम यहां लाकर आपको उकलब्द करवाएंगे जिससे की आप में से हर व्यक्ति अपनी अपनी माक्र भाषा में परमेश्वर के वचन को पढ़ सके लेकिन मैं यह याद दिलाना चाहता हूँ कि परमेश्वर के वचन को इश्वर के वचन को इब्राइनी भाषा से और युनाइनी भाषा से अनुवाद करके मेरे और आप तक पहुँचाने के लिए हजारों लोगों ने इवन अपना संपूर्णी जीवन बलिदान कर दिया था क्यों इसलिए कि उनके जीवन में जो खुशी मिली है वो लोग चाते थे कि वही खुशी सारी दुनिया में हर व्यक्ति को मिले और प्रभु ने यही आगिया अपने अनियाईयों को दी है कि यदि तुम वास्तों में मेरे अनियाई हो और यदि मुझ से प्रेम करते हो तो जाओ और ये संदेश सारी दुनिया में हरे को उपलब्द करवाओ इस कारण आज शाम को फिर से ये सभा इस तरह से एकतरित की गई है और जो लोग आए हैं मैं एक बार और उन सब का अभिनंदन करता हूँ प्रभु के वच्चन से पिछले दो-तीन हफ्तों से हम एक बहुत ही महान व्यक्ति के जीवन का अध्यान कर रहे थे और पिछले कई महीनों के अध्यान में हमने किसी भी व्यक्ति को इतना समय नहीं दिया है जादा से जादा दो हफ्ते हमने एक व्यक्ति के जीवन का अध्यान किया लेकिन मुसा नाम का वो जो महान नायक था उसके जीवन के अध्यायन को चालू किये हुए कई हफते हो गए और अभी तक समाप्त नहीं हुआ है और मैं आपको यकीन दिलना चाहता हूँ कि वो इतना महान नायक था कि उस महान नायक के जीवन का अध्यायन अभी कई हफतों तक समाप्त नहीं होगा बलकि हर हफ़ते उस महान व्यक्ती के जीवन में कुछ न कुछ हम देखेंगे लेकिन उस महान नाइक के बारे में आगे कुछ बातें देखने से पहले पुनह दुबारा मैं एक बात आपको याप दिलाना चाहता हूँ कि प्रभू ने एक ऐसे व्यक्ति को जो देखने में तो आकरशक था लेकिन जिसके मन में कई तरह की गलत फेहमिया थी और जो बोलने में हकलाता था आएसे व्यक्ति को लेकर उसको इतने महानायक के रूप में बदल दिया जो मुझे और आपको याद दिलाता है कि यदि प्रभू ने मुझे और आपको बुलाया है तो मेरे और आपके जीवन की कोई भी कमी या घटी प्रभू के लोगों की अगवाई करने में और प्रभू की सेवा करने में किसी तरह की रुकावट नहीं है मैंने ये बात इसलिए कही कि कई बार हम सोच लेते हैं कि ये प्रभू मैं ज़्यादा पड़ा लिखा नहीं हूँ मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ प्रभू मेरी इच्छा है कि मैं दस हजार लोगों को बाइबल बांट दू लेकिन मेरे पास एक भी खरीदने के लिए पैसा नहीं है ऐसे काम जिसको हम नहीं कर सकते वैसे कामों के पीछे जाने के बदले हम अपने जीवन को जाच कर देखें कि प्रभू हम से क्या चाहते हैं मुसा को ये बात पहचानने में लगबख 40 साल लगे और 40 साल के बाद जैसे ही वो प्रभू की इच्छा के लिए बाहर निकला उसने अपने वुद्धी से काम किया और सब गड़बड कर दिया और उसके बाद और 40 साल लगे उसको ट्रेनिंग देने में दूसरी बात मैं आपको आरंभु में याब दिलाना चाहता हूँ वो यह है कि यदि आप प्रभू की संतान हैं तो आपके लिए जरूर प्रभू की कोई न कोई इच्छा है वो इच्छा पैचानना हमारे लिए जरूरी है यदि हम अपने जीवन में प्रभू की इच्छा पैचान लेते हैं तो मैं पुनह याब दिलाना चाहता हूँ ना तो हमारे शरीर की कमजोरी ना हमारे मन की कमजोरी ना पढ़ाई की कमी ना धन की कमी ना आवसर की कमी रुकावट बनकर आएगी जिस छण आप प्रभू की सेवा के लिए तयार है उस छण प्रभू आपको लेकर आपका उपयोग करेंगे तो प्रिय भाई और बेहनो आप सब लोग कई पेशे में हैं शायद आप में से कुछ लोग पेंटिंग का काम करते हैं कुछ लोग मशीनों का काम करते हैं कुछ लोग एन्नी काम करते हैं कुछ लोग अभी केरल आए ही आए हैं काम सीख रहे हैं भाशा सीख रहे हैं कोई बात नहीं आप कुछ भी करते हों किसी भी हालत में हो आप जो कायरी कर रहे हैं उसके साथ आपकी जरूरत प्रभू को है प्रभू ने मुसा से जब कहा कि जाओ और मेरी जनता को छुड़ा कर लाओ तो मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ मुसा के लोग, इसराइली लोग, यहुदी लोग, लगबक चार सो लोग चार सो के करीब साल पहले, मिस्र देश में आकर सेटल हो गए थे और प्रभू के अनुग्रे के कारण इन चार सो सालों में फल फूल कर उनकी संखिया लाखों में पहुँच गई थी और जब प्रभू ने कहा उस हकले से, जो बोल नहीं पाता था उससे कहा कि जाओ और उनको छुड़ाओ तो लाखों लोगों को मिस्र की गुलामी से छुड़ा कर लाना था यह उसकी जम्मेदारी थी और जब उसने पूछा कि प्रभू मैं क्या करूंगा मिस्र देश का शासक राजा दिराज जब मुझसे पूछेंगे कि क्या यारंटी है कि तुमको प्रभू ने भेजा है तो मैं क्या जवाब दूँगा तो प्रभू ने मुसा को तीन अद्भुत चिन दिये थे ओके मुसा आप पहुँचा देखिए निर्गमिन की पुस्तक जिसका हम अध्यान कर रहे हैं उसके पांचवे अध्याय के पहले पत को मैं पढ़के आपको सुनाता हूँ इसके पश्चात मुसा और उसके भाई हारुन ने जाकर महा राजा दिराज फिरौन से कहा इन इसराइलियों का प्रभू तुम से कहते हैं मेरी प्रजा के लोगों को छोड़ दो उनको जाने दो जिससे की वे इस देश से बहुत दूर जाकर जंगल में अपने प्रभू के लिए उत्साओ मनाएं और एक्जेक्ली जैसा मुसा ने प्रभू से कहा था वैसा ही हुआ महा राजा दिराज फिरौन ने कहा ये तुमारा प्रभू कौन है मैं क्यों उसकी वाणी मानूं मुझे क्या मालूम कि तुम को ईश्वर नहीं भेजा है या तुम अपने आप जबरदस्ती मेरे लाखों गुलामों को यहां से छुड़ा कर ले जाना चाहते हो मुसा चाहता तो तुरंत उसका जवाब दे सकता था लेकिन कुछ तो कारण था जिससे मुसा ने एकदम से जवाब नहीं दिया और प्रभू ने उसको जो अद्बुत कारी करने को बोला था वो नहीं किया मुसा महाराजा दिराजा के सामने से निकल कर चला गया महाराजा दिराज ने जाने से पहले एक बात कहा तुम जाकर अपनी महनत करो लोगों को ले जैने लाने ले जैने वगरा के लिए कुछ की बात मत सोचो राजा दिराज ने उस तिन परिश्रम करवाने वाले लोगों को जो इस्राइलियों के उपर थे उनको ये आग्या दी कि अभी तक इंट बनाने के लिए तुम उनको भूसा देते थे अब वो देना बंद करो लेकिन इंटों की संख्या कम मत करो इसके एक बैक्ग्रॉंड मैं आपको बताना चाहता हूँ चार सो सालों में इस्राइलियों की संख्या बढ़कर जब लाखों में हो गई तो मिसर के राजा दिराज ने कहा कि कहीं कल को ये लोग मेरी गद्धी न चीन लें और मिसर देश के जो राजा दिराज लोग थे वो तमाम बिल्डिंग्स बनाया करते थे मुसा के समय से साड़े तीन हजार साल हो गए हैं आज भी मिसर देश में वो बिल्डिंग्स खड़े हैं साड़े तीन हजार सालों की दूप, बरसात, आंदी, तूफान इसके बावजूद वो बिल्डिंग्स सॉलिड खड़े हुए हैं और कई को तो उस चमाने में उन लोगों ने जो सील किया था आज तक सील तोड़ा नहीं जा सका है ऐसे बिल्डिंग्स खूब मिसर के राजादी राज बनाते थे, बनवाते थे तो उन लोगों ने इसराइलियों को गुलाम के रूप में यूस करके इस तरह से लाखों करोडों इंट बनवाए थे हम सब जानते हैं इट बनाने के लिए पहले उसको अच्छी तरह से मसाला कूट पीस के उसको गूतना पड़ता है सांचे में डालके शेप बनाना पड़ता है उसके बाद उसको भटी में रखते हैं और भटी के अंदर जलाओ लकड़ी और उसके साथ सूखी घास पूस डालकर आग दे के उसको सील कर दिया जाता है धीरे धीरे जलके वो पक जाता है लेकिन मिस्र में ऐसी भहेंकर धूप पड़ती थी कि भटी में पकाने की जरूर्यत नहीं थी वो मिटी ही सूख के ऐसे कड़ी हो जाती थी लेकिन उस मिटी को बल देने के लिए वो लोग घास पूस को मिटी के साथ मिलाते थी जिस तरह से लोहे में स्टील मिलाकर कॉंक्रीट बनाये जाता है उसी तरह से उस चिकनी मिटी में वो लोग घास फूस मिलाकर उसको बिल्कुल स्ट्रॉंग कर दे थे तो महराजा दिराज ने कहा कि ये गुलाम लोग यहां गुलामी से बचकर भाग जाना चाहते हैं फ्री फंड के गुलाम हमको कहां से मिलेंगे और वो भी दो या चार गुलाम थोड़ी लाखों गुलाम है फ्री फंड के और इसलिए जितने इंट या जितना इंट एक गुलाम एक दिन बनाता है उतना ही बनाना है लेकिन कल से घास फूस देना बंद करो मतलब उनके उपर अत्याचार ऐसी कड़ाई से करो कि वो फिरोन के सामने आकर महाराजा दिराच के सामने आकर दया की भीक मांगे हैं जिससे कि वे इस देश को छोड़ कर जाने की कोशिश आई इंद ना करें बिल्कुल ऐसा ही हुआ उनको घास फूस देना बंद किया बहुत हालत खराब हो गई वो लोग सारे देश में मारे मारे फिरे घास फूस इखटा करने के लिए इसके बावजूद जब वे लोग परियाप तीन्ट नहीं बना सके तो खूब उनकी पिटाई हुई उन लोगों ने फिरवन के पास महाराजा अदिराज के पास जाकर याचना की कि हे प्रभू हम पर दया कीजिए अब तो हमको घास फूस नहीं दिया जाता है लेकि नीटों की संक्या उतनी ही बनानी पड़ती है महाराजा अदिराज ने का तुम सब काम चूर निकम में लोग काम नहीं करना चाते इसके लिए तुमने मूसा नाम की एक आदमी को मेरे पास बेज दिया है नाटक करते हो कि ईश्वर ने तुम से बात की है कोई बात नहीं की है और तुम मैंसे कोई कहीं नहीं जाएगा सब के सब यहां गुलाम रहेंगे और मैं तुमारी कड़ी मेहनत को बिल्कुल कम नहीं करूंगा इसराइली लोग रो दिये मुसा के पास पहुँचे हम लोग गुलामी कर रहे थे जैसे तैसे काम कर रहा था लेकिन तुम नहीं क्या किया महाराजादिराज से जाकर तुमने बात की तो उसके कारण हमको छुटकारा मिलने के बदले हमारी मुसीबत दस गुना हो गई है मुसा ने मुसा का मन रो पड़ा अपने लोगों के लिए तो उसने ये सब किया था उसने जाकर प्रभू से का प्रभू ये आपने क्या किया है आपने मुझे भेजा मैंने राजादिराज फिरौन को सिर्फ वो बात बोली जो आपने मुझ से कहा था कि मेरी प्रजा को जाने दो लेकिन यहां तो मुसीबतों का पहाड तूट गया है उसने जाने ने दिया वो छोड़िये प्रभू अब तो लोगों की बड़ी हालत खराब हो गई है प्रभू ने कहा कि देखो मैं निश्चित रूप से तुम लग सब लोगों को छुडाओंगा प्रभू ने कहा कि देखो ये मिस्र देश का राजा दिराज जो घमंडी है मैं उसके घमंड को चूर चूर कर दूँगा लेकिन थोड़ा सा वक्त लगेगा थोड़ा सा टाइम लगेगा और इसलिए अब की बार तुम जाओ और जैसा मैं तुमको आग्या देता हूँ वैसा करूँ ठीक है क्या हुआ मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ सात्वा ध्याय दस्वा पद तब मुसा और उसका भाई हारुन उन्हेंने राजादीराज फिरउन के पास जाकर प्रभू किया गया के अनसार किया और हारुन ने अपनी लाठी फिरउन और उसके करम चैरियों के सामने डाल दी मैं याद दिलाना चाता हूँ फिरउन का जो राजादीराज था वो महल में जब किसी से मुलाकात करता था तो पचास सो दर्बारी लोग, मंतरी लोग सेनापती, अन्य नायक मौजूद रहते थे तो मिस्र देश के सबसे बड़े नायकों और राजा दिराज के सामने हारुन ने वो लंबी सी लाठी जमीन पर डाल दी और क्या हुआ? तब वो अजगर बन गई प्रभू ने पहले मुसा को यही बात बताई थी तब तो वो सांप बना था और इस बार जब उसको महराजाद राज के सामने डाला तो वो तो बड़ा अजगर बन गई, पता नहीं आप में से कितने लोगों ने अजगर को देखा है, लेकिन सच कहना चाहता हूँ, भाईयों यदि एक अजगर यहाँ इस हाल में बीच में प्रतियट हो जाए तो सच कहता हूँ कि आप में से कोई इस हाल में नहीं रहेगा क्योंकि वो सांप के कमपैरिजन में काफी बड़ा और मोटा होता है जहरील नहीं होता है लेकिन उसको देखके देखने वाले की हालत खराब हो जाती है मिस्र का राजा धिराज कोई आसत आम ओडिनरी आदमी नहीं था अरे उसने कहा आजगर लाठी डालके आजगर बरना दे के तमाशा दिखा रहे हो उसने अपने जादू गरों को बुलाया बाजी गरों को बुलाया बुलब देखाओ इनको कि ये कोई बड़ा कोई बड़ी बात नहीं है तो उन्होंने भी अपनी अपनी लाठीयां डाली सब अजगर बन गे तो फिरौन मनी मन उस दिन हसा कि बच्चू तुम अपने लोगों को ले जाने के लिए आये थे और तुम कहते हो कि तुमको प्रभू ने इलाठी जमीन पर डालकर आजगर बनने को बोला मेरे दो कौडी के जो इस दर्बार में जो जादूगर है उन लोग ने वही करके दिखाया कौन सा प्रभू कहां का प्रभू फिरौन मनी मन सोच रहा था और हस रहा था तब एक और बात घट गई मूसा के अजगर ने बाखी जितने वहाँ अजगर थे सब को निगल लिया और उसके बाद हारून ने हाथ बढ़ा के उसको उठा लिया तो फिरलाटी बन गई तब ये बात सपष्ट हो गई कि फिरौन के दो कोड़ी के जो जादूगर थे वो लोग अपने जादू से ऐसा कुछ कर सकते थे लेकिन उनका आजगर प्रभू की तरफ से नहीं आया था इसलिए उनके जितने अजगर के उनको इसने निगल लिया लेकिन मिस्र देश का शाहनशा कोई ओडिनरी आदमी नहीं थो बड़ा हठी था उसने का कि होगा बात की होगी प्रभू ने तुम से लेकिन मैं नहीं जाने दूँगा मुसा से प्रभू ने का देखो मिस्र का शाहनशा दिल में बहुत हठी है कठोर है मैं लेकिन उसके हठ को उसके घमंड को चूर चूर कर दूँगा और एक दिन वो तुम से गिड़ गड़ा कर कहेगा ले जाओ अपने लोगों को और जो चाहिए इस देश से लूट कर ले जाओ लेकिन बाबा भाया मेरी जिन्दगी बक्ष दो लेकिन उस समय के आने में अभी थोड़ी देर है क्योंकि प्रभू जब भी कोई कारी करते हैं तो उसके पीछे प्रभू का अपना भी लट्ष है इसलिए मुसा तुम मेरे कहे अनुसार फालाना काम करो ठीक है उसके अनुसार हम देखते हैं सात्वे अध्याय के उन्नीस्वे पत से आगे हम देखते हैं बीस्वे पत को मैं पढ़के सुनाता हूँ मुसा ने अपनी लाठी को उठा कर फिरौन मतलब महराजा अधिराज और उसके करमचैरियों के देखते देखते नील नदी के जल पर प्रहार किया ये नील नदी क्या बला है मिस्र देश की सबसे बड़ी सबसे अधिक जल देने वाली उपजाओ जमीन की सुरुष्टी करने वाली नदी है जल नीला नहीं था लेकिन नीली मा लिये हुए था इसलिए हिंदी में उसको नील नदी कहते है वैसे उसका नाम कुछ और है आज भी वो नदी है मुसा के समय से साड़े तीन हजार साल के बाद दुनिया की कई नदियां लुप्त हो चुकी है लेकिन नील इतनी शक्तिशाली नदी है कि आज भी है और बरसाथ के सीजन में वो नदी अपने अगल बगल की सारी जमीन को कवर कर लेती है और जब वापस जाती है तो ऐसी मिट्टी छोड़ जाती है कि जमीन सोना उगलती है मिस्र देश में इस कारण मिस्र देश के लोग नील नदी को अपना इश्वर मानते थे उनके बहुत सारी इश्वर थे वो अपने राजाधी राज को भी इश्वर मानते थे लेकिन इस नदी को भी इश्वर मानते थे उनकी नजर में जो अपने इश्वरों पर घमन करते थे उनकी देखा देखी मुसा और हारुन ने उस लाठी को लेकर नील नदी के जल पर जब प्रहार किया तो एक ऐसी घटना घटी जो ना तो उसके पहले और ना उसके बाद आज तक दुनिया में किसी ने देखी है और वो घटना ये है कि नील नदी का पानी एकदम से लोहू बन गया यहां लिखा हुआ है कि सारे मिस्र में ना केवल नील नदी में नदी से अंडरग्राउंड पानी कुओं में पहुँचता है उस सारे देश की नदी में और कुओं में सब जगे पानी लोहु ही लोहु हो गया, बद्बू के मारे लोगों की हालत खराब हो गई क्या हुआ? कोई रिजल्ट हुआ क्या? नहीं कुछ जादूगर थे जिनके पास बरतनों में पानी रखा हुआ था जो पानी ही रहा उनने भी सामने लाके दिखाए कि देखिए यह पानी है उनने अपना जन्तर मंतर किया तो वो पानी भी लहु बन गया, तो मिसर देश का राजा दिराज का दिल फिर कटोर हो गया कि ये तो हमारे जादूगर्बी कर सकते कौन बड़ी बात है लेकिन जब जनता प्यास के मारे जब त्राही त्राही करने लगी तब मुसा ने कहा तब फिरॉन ने कहा मुझे छुटकरा दो साथ दिन इस तरह से बीट गए देखिए घरों में पानी होता है थोड़ा थोड़ा करके पिएं दीरे दीरे पिएं तो अभी पानी उससे ज़्यादा नहीं रह पाता है साथ दिन के बाद जब पानी नॉर्मल हो गया तो फिरॉन ने फिर अपना सोचना बदल दिया बीच में बोलता था कि मैं छोड़ दूँगा ये कर दूँगा वो कर दूँगा लेकिन जब सब नॉर्मल हो गया तो उसने अपना मन कठोर कर लिया मेरे प्रिये भाई और बेहनों जब हम इश्वर की इच्छा के अनुसार कारी करते हैं तब हमको लगता है कि सारी दुनिया के लोगों को हमारी वानी सुन लेनी चाहिए क्योंकि मैं इश्वर का संदेश सुना रहा हूं मुझसे कई बार लोग पूछते हैं कि शास्त्री फिलिप हमने इस इलाके के जितने लोग थे उन सब को प्रभू इश्व का संदेश सुनाया लेकिन उन में से किसी ने भी उस संदेश को नहीं माना वो लोग इस बात को भूल जाते हैं कि प्रभू का बचन आदी से लेकर अंत तक ये बात याग दिलाता है कि प्रभू के बच्चों को अपनी जिम्मेदारी नियमित रूप से पूर्ण करनी है लेकिन वे अपनी जिम्मेदारी पूर्ण करें वो तो ठीक है दूसरे लोग प्रभू की और मुड़े या ना मुड़े आप अपने कारी करते रहिए क्योंकि संसार हटी लोगों से भरा हुआ है जो प्रभू के पास आने के बदले प्रभू से दूर जाना चाहते है और इसलिए आज शाम को पहला पाठ जो हम सीखते हैं वो यह है कि मुझे और आपको प्रभू ने बुलाये जरूर है और मुझे आपको प्रभू का कारी करना जरूर है लेकिन जब हम प्रभू का कारी करते हैं तो ये ना सोचें कि बस हमने ये किया और तुरंत फल मिलने लगा हिंदी में कहते हैं ना चट मंगनी पट ब्या प्रभु के कारी में या प्रभु की सेवा में ऐसा नहीं होता है प्रभु की सेवा में आज भी आपको लगे रहना है कल भी लगे रहना है परसों भी लगे रहना है फल मिले या ना मिले सौ दिन के बाद भी लगे रहना है जब तक प्रभू आप से उस कारी में लगे रहने को बोलते हैं तब तक लगे रहना है मुसा को भी प्रभू ने यही बात बताई थी कि मुसा जल्द बाजी मत करो आएगा समय आएगा जो फिरों गड़ गड़ा कर तुम से कहेगा कि ले जाओ अपने लोगों को जो कुछ तुमको ले जाना है ले जाओ लेकिन उस समय तक तुम मेरी आज्या मानते रहो जिससे कि मैं उस विक्ति के घमन को चूर चूर ना कर दो उसी तरह से जब आप प्रभू का कारे करते हैं और यदि एक दिन में या दो दिन में रिजल्ट नहीं मिलता है तो याद रखें कि प्रभू ना के वल आपका ख्याल रख रहे हैं प्रभू सारी दुनिया में काम कर रहे हैं और प्रभू का एक सिस्ट्यूम है प्रभू के बन में कुछ योजना है उस योजना के समान प्रभू जब कारी करते हैं समय लगेगा लेकिन एक समय ऐसा आएग जब सारे इंट अपने स्थान पर आ जाएंगे, मकान बन जाएगा, भवन तयार हो जाएगा, उसी तरह से प्रभु की योजना पूरी हो जाएगी दूसरी बात जो आज शाम को मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, बाइबल में एक वाक्य है जिसका अनुवाद लगभग दुनिया की सारी भाषाओं में हो चुका है, मतलब हजारों भाषाओं में उस वाक्य का अनुवाद हो गया है, इसके पहले एक दो बार में वाक्य आपको पढ़कर सुना चुका हूँ, वो युहनना नामक पुस्तक के तीसरे अध्याय के सोलहुए पद में हम देखते हैं, मैं आपको मुझवानी सुनाता हूँ, और वो इस तरह से है, क्योंकि प्रभू ने इस संसार से इतना स्नेह किया, इतना प्रेम किया, कि उन्हा ने अपने एक लोते पुत्र को इस संसार के लिए दे दिया, जिससे कि जो कोई उस पर विश्वास करे, वो नश्ट ना हो जाए, वो नाश ना हो जाए, लेकिन शाश्वत जीवन, सदा सरवदा का जीवन पाए, ये दूसरी बात मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, आप कहे कि सर वो वाक्य इतना लंबा था कि आखरी आखरी पोर्शन सुनते सुनते पहला पोर्शन तो भूल गए, कोई बात नहीं है, मैं दुबारा आपको बताता हूँ, उसका पहला वाक्य ये याद दिलाता है कि इश्वर ने संसार के हर व्यक्ति से प्रेम किया, हम एसे कई लो लेके हमारे जीवन में गलती ढूनने के लिए बैठे हैं और कोई गलती देखी तो पिटाई शुरू, जो गलत करेगा उसको सजा जरूर मिलेगी, लेकिन प्रभु की इच्छा ये नहीं है कि ढून ढून के आपकी और मेरी गलती निकाल कर हमको सजा दे, बेलकि प्रभु क इच्छा है, उसी बाकी के सबसे आखर में हमने देखा कि कोई भी व्यक्ति ना अश नहो बलकि शाश्वत जीवन पाए, ये प्रभु की इच्छा है, तो प्रभु हर व्यक्ति को टटोलते हैं, हर एक को बिलाते हैं, मेरे बचचे, मेरे बेटे, मेरी बेटी, तूने इस संसार में जन्म लिया है तू मेरा बच्चा है लेकिन तू अपने रास्ते पर चल रहा है या चल रही है और यदि तू अपने रास्ते पर चल रहा है तो जब तक वो रास्ता छोड़ कर मेरे रास्ते पर नहीं आएगा तब तक तू नाश के रास्ते पर चल रहा है इसलिए मेरी बेटी मेरे बेटे मेरे पास आओ मैं तुमको मुक्ति दूँगा मैं तुमको नए जीवन दूँगा देखे मैं कम से कम सो बार ये बात आपको बता चुका हूँ कि एक बच्चे को जूट बोलना नहीं सिखाना पड़ता है गलत काम करना नहीं सिखाना पड़ता है वो अपने अब बोलता है क्यों? इसलिए कि उसके दिल में पाप का स्वभाव है मनुश का जुकाव हमेशा सदा सर्मदा पाप की तरफ है बाइबल में लिखा हुआ है कि सब ने पाप किया है बाइबल में ये भी लिखा हुआ है कि पाप की सजा है मृत्यू लेकिन बाइबल में ये भी लिखा हुआ है प्रभु कहते हैं कि कोई भी नाश नहो बलकि शाश्वत जीवन पाए उसके लिए प्रभु ईशु आज से 2000 साल पहले इस संसार में मनशी रूप धारण करके पधारे 33 साल के जीवन के बाद उन्होंने सूली पर अपना जीवन मेरे और आप के लिए कुर्बानी के रूप में अर्पित कर दिया प्रभु ने स्वयम ये बात कही बच्चे मेरी बेटी मेरे बेटे मेरे पास आओ मैंने अपना जीवन तुमको मुक्ती देने के लिए कुर्बानी दी है मेरे पास आकर जिस छंड तुम मान लोगे सिर्फ एक बात मानने की जरूरत है प्रभू मैं पापी हूँ आपने मेरे लिए अपनी कुर्बानी दी मैं आपको अपना मुक्तिदाता ग्रहन करता हूँ एक वाक्य है तीन छोटे टुकड़े करके मैंने आपको बताए मैं पापी हूँ मेरे लिए आपने अपने जीवन दिया मैं आपको अपना मुक्तिदाता ग्रहन करता हूँ जब आप मन से ये बात प्रभू से बोलेंगे प्रभू आपको वो शाश्वत जीवन वो नया जीवन देंगे जब वो जीवन आपको मिल जाएगा तब आपको ये बात महसूस हो जाएगी कि आप प्रभू की संतान है प्रभू के बच्चे हैं और जब आपको ये बात महसूस हो जाएगी कि आप प्रभू के बच्चे हैं तब आपको अपने जीवन में प्रभू की क्या इच्छा है ये ढूंडने की, इसको तलाशना स्टार्ट करना होगा आज इस सभा में ऐसे कई भाई बहन लोग हैं, जिनोंने अपने जीवन में इस बात को पहचाना था, कि मैं पापी हूँ, मैंने पाँच साल की उमर में पहचाना, यहां कुछ ऐसे हैं जिनोंने शेयर दस साल की उमर में पहचाना, कुछ ऐसे हैं जिनोंने बीच साल की उमर मे या उसके बाद पहचाना लेकिन इस तरह उन सब की संख्या ले ली जाए तो इस सभा में आज ऐसे बहुत सारे भाई और बहन मौजूद हैं जो प्रभु ईशु को अपने मुक्तिदाता के रूप में पहचान गए हैं जिन्नोंने ये नए जीवन पाया है और जो चाहते हैं कि इस नए जीवन के बारे में आपको बताएजए इस का रन्ट वो लोग आए हैं एक्शलि आज इस सभा में ऐसे कई लोग है जो धारा प्रभा हिंदी नहीं बोलते हैं एसे कई हैं जो हिंदी बोलते ही नहीं हैं इसके बवजूद वो आएं हैं वो दो जवान बच्चे जो हर संडे musical इंस्ट्रूमेंट्स हमारे लिए बजाते हैं वो पढ़ते लिखते बच्चे हैं और केरल में जूण में पढ़ाई चालू हो जाती है अपने इलाके में जूलई में होती है यहाँ जून में पढ़ाई चालू हो जाती है यह पढ़ते लिखते बच्चे संडे को बैट कर पढ़ाई बगरा करने के बदले यहाँ क्यों आते हैं इनको कोई पैसा नामा देता है कोई कुछ नहीं देता है फिर क्यों आते हैं बाशा ना जानने के बावजूद सुर्फ एक कारण, आज से कुछ साल पहले इन दोनों बच्चों ने प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया, उस नए जीवन की खुशी उनके जीवन में आई, एक समय ऐसा आया, जब उनने यहाँ पर सुबह जो मंडली जुड़ती है, उसके मुखियों से जाके कहा, कि हमने वाकई में प्रभू ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया है, और अब हम चाहते हैं, कि इस सारी मंडली के सामने, हमको जल संसकार दिया जाए, जिसके द्वारा हम सब के सामने डिकलेर कर सकें, कि हमने मुक्तिपाई है, मैं कैसे जानता हूँ, इसलिए जानता हूँ कि मैं इस सभा का अंग हूँ, सभा के एक मुखे यहां बैठे हुए हैं सभा के अन्य अंग बैठे हुए हैं इन सब ने इस बात को देखा था उससे ज़्यादा मैं इसलिए जानता हूँ कि मैंने उनको जल संसकार दिया था मैंने उनसे पूछा दोनों से बेटे तुमने प्रभु इशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रंड किया था उन्हेंने बुला हाँ जी हाँ और ये जल संसकार तुम अपनी इच्छा से ले रहे हो या दुनिया को दिखाने के लिए उन्होंने सब के सामने ये गवाही दी कि हम प्रभु इशु के आज्या मानने के लिए ये लेना चाहते हैं तब मैंने खुद अपने हाथों से यहाँ पास में एक नदी में उन दोनों को जल संसकार दिया था इस तरह से यहाँ कई लोग सुर्फ इसलिए आए हैं उनके जीवन में जो शांती और खुशी है वो शांती और खुशी आपके साथ बाँट सके इसलिए मेरा अनुरोध है मेरे प्रीज भाईयों मेरी प्रीज बेहनों यदि आप में से कोई भी व्यक्ति ऐसा है जिसने प्रभु इशु के द्वारा ये मुक्ति इस नई जीवन का अनुभो नहीं पाया है इस सभा के बाद हम ऐसे किसे से बात कीजिए हम डीटिल में आपको समझाएंगे आप पूछेंगे जलसंसकार क्या है पूछ लीजिए उसके बारे में भी डीटिल में आपको हम बताएंगे इसलिए तो हम यहां आएं है आज शाम को प्रभू ने हम सबको ये मौका दिया मैं प्रभू को बहुत शुक्र गुजार हूँ आज पानी बरस रहता आज ज़्यादा लोग आए है इसका मतलब है कि किसी भी हालत में आत्मिक जीवन में अनिग्रह पाना है या आप लोगों के मन में है प्रभू आपको अनिग्रह दे इस होल को छोड़ कर जाने से पहले मैंने जितनी बातें बताई हैं इनके बारे में भाईयों से बेहनों से पूछ कर डीटेल में जानकर ही यहां से जाएं हम कोशिश में हैं कि इन विश्यों के उपर हिंदी में, उडिया में, बांगला में आसामी भाषा में और अन्य भाषाओं में हम आपको पुस्तकें, पुस्तिकाएं और बहुत सारी चीजें उपलब्द करवा सके हमको थोड़ा से टाइम दीजिए समय मैं इसलिए मांग रहा हूँ कि उन प्रदेशों से हजारों किलोमीटर दूर यहां बैठे ठाले यह चीजें एकदम से आ नहीं जाएंगी हमने कई लोगों से कहा है आने वाले हफ्तों में यह चीजें आने लगेंगी और तब हम यह चीजें आपको उपलब्द करवा देंगे तो आप अपने स्वयम की भाषा में भी और डीटेल में इन बातों को पढ़ सकेंगे हां यह बात मैं याद दिलना चाहता हूँ कि हमारे पास पवित्र बाइबल हिंदी भाषा में और बाइबल या नया नियम वडिया भाषा में बंगला भाषा में और आसामी भाषा में हैं अंग्रेजी में हैं और कई भाषाओं में हमने ओर्डर किया है वो आने ही वाले हैं अपनी जरूरत के अनुसार और इनकी जो बाजार की जो कीमत है उससे बहुत कम कीमत पर हम यहां उपलब दिकरवा रहे हैं इनको ले जाकर पढ़ना ना भूले प्रभू आप मेंसे हरेक की मदद करें आप मेंसे हरेक को अनुग्रह दें आपने यहां आकर आत्मिक जीवन में अनिग्रह पाने की कोशिश की है प्रभू अपना सर्वोत्तम आप सब को दे चैमसी की